लेना चाहिए कि भाई ये कुछ नहीं कर पाएगा ये भी भाई कुछ भी कर सकता है जिस तरह से आप इनके साथ खेलवाड कर रहे हैं याद रखेंगे कि 24 में ये सब भी जाएंगे सब और हर इस्टेट वालों को कहते हैं कि भाई देखें ये एलेक्शन का मुद्दा नहीं है नहीं ये पॉलिटिशन का मुद्दा है मुद्दा ये है कि SSC, Railway, IBPS क्यों बरबाद कर रही है हम लोग गवर्मेंट को केवल इसलिए टारगेट करना है क्योंकि ये संस्था है गवर्मेंट के अंदर में काम करती है वरना हम लोग को राजनी चीजी होते हैं और इस्टूडेंट के लिए खड़ा होना पड़ेगा हम इस्टूडेंट हमाई पास मैसेज में मैसेज आ रहाएगी सर आप भी कुछ के लिए एक्चुली क्या था कि हम अनाथासरम को लेके थोड़ा सा बीजी थे हम घर पे नहीं थे आप लोग भी देखेंगे इस्टूडियों हम घर पे नहीं बना रहे हैं बाहर से बना रहे है थोड़ा अनाथासरम में कुछ प्रॉब्लम है वहां आए लड़कों को देखे हम बात क्रेगा जहां अच्छे आपकी निधिया गलते गलतकर हैगा चाह flat कलता लेकिन आज मजबूर कर दिया गया मजबूर की आप खड़े हो इए और सुकरमना यह सरकार की अभी कोरोना है वहरना लड़के सड़क पर नहीं उतरें सब्सब्स हरा ना तो हम गारांटी देते प्रत के युवाओं ने अपने भावूते के लिए लिए युवाओं को वन्ना ये एक दिन युवाओं उत्पा ये इसका सर घुमाना तो ये अपनी हद नहीं देखताए दुसमन का सर अध पार कर देता है यहाँ पर इसको प्लीज हम हाथ जोड के कहते इसको जल्दी से जल् और कोरोना के बीच में、 तो सब के मन में एक भावना पैदा कर दिया है, कि कोरोना जैसे आपात काल में, घर में एक सरकारी मौरी का होना ज़रूरी था, इसलिए लडगा त्यारी कर रहा है कि प्राइजे collectively क yapmışकाyal है जिनकी सरकारी ति कम से कम कुछ तो मिलडा था हमाँ पर, आप लड़कों को रोजगार दीजिए, रोजगार मांगेंगे, यह हमारा अधिकार है, अगर अधिकार मांगना बगावत है, तो समझो कि हम बागी है, आप समझेगे, हर टीचर कोई मजबूरी में आया है, कोई टीचर को सौख नहीं लगाता है, कि गला फाड़े, उसको आना मिलेगा आपकी इस अंदोलन को खुचलने का, आप एकदम अहिंसक रूप से, एकदम सब ये तरीके से अपना विरोध दिखाएंगे, और हम ये उमीद करते हैं कि ये गांधी का देश है, एक दिन हम जरूर जीतेंगे, राब कितनी भी बड़ी क्यों नहों, सुबह हो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिन!